हेलो दोस्तों, welcome to Sleepy Classes। तो आज के प्रीमिक्स में हम इकोनॉमी के पांच क्वेश्चन डिस्कस करेंगे एंड पर्टिकुलरली इकोनॉमिक सर्वे से जो आपके पांच क्वेश्चंस हैं इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले प्रीलिम्स के लिए, जो कि इस वीकेंड ही आपका कंडक्ट किया जाएगा यूपीएससी द्वारा। तो शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले कि जो हमारा 2021 का रिजल्ट आया है तो उसमें जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं तो Sleepy Classes की पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत बधाई। तो अब शुरुआत करते हैं, बट जैसे कि आपको पता है आपका प्रीलिम्स नज़दीक आ रहा है, तो हमारा एक नया इनिशिएटिव यहाँ पर रखा था कि हमने वन मिनट सीरीज की शॉर्ट्स के माध्यम से हमने आपको थोड़े बहुत कंपोनेंट्स की वहाँ पर रिवीजन करवाई है, तो उसकी प्लेलिस्ट इजीली अवेलेबल है, आप जाके चेकआउट भी कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपका 2023 के जितने भी हमारे भाई बंधु हैं जो कि तैयारी कर रहे हैं 2023 के अटेम्प्ट के लिए, कि उनके लिए हम यहाँ पर करंट अफेयर्स का कोर्स लेके आए हैं, जिसके चलते आपके डेली वीडियो लेक्चर्स यहाँ पर रहेंगे। सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर डिवीजन कर दिया जा चुका है, कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से करंट अफेयर्स वहाँ पर कवर किए जा रहे हैं प्रीलिम्स और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, सब्जेक्ट वाइज है, साथ साथ टॉपिक वाइज भी वहां पर उसकी डिफरेंशिएशन वहां पर कर दी जा चुकी है, ताकि आपको इजीली अगर आपने जीएस कंपोनेंट भी वहां पर लिया है तो उसके साथ साथ आपको उसके करंट अफेयर्स भी वहां पर मिलते जाएंगे। डेली पीडीएफ्स अवेलेबल रहेंगी, मंथली compilation भी वहां पर दी जाएंगी, और साथ के साथ अगर कोई टॉपिक है जिसका पीवाईक्यू वहां पर आया है तो उसकी भी हम डिस्कशन वहां पर करते हैं। ठीक है जी, तो इनकी सभी डिटेल्स हमारी वेबसाइट पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। यदि आपकी कोई भी क्वेरीज रहे तो आप हमें यहाँ पर कॉल भी कर सकते हैं। साथ के साथ जो हम बात कर रहे थे जीएस कॉम्पोनेंट के बारे में, तो उसमें भी हमारा तीन तरीके के कोर्सेज यहां पर अवेलेबल हैं। पहला कोर्स जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ कंटेंट प्रोवाइड होगा, other than that second course जो है उसमें आपको कंटेंट प्लस आंसर इवैल्यूएशन भी है, और एक आपका फुल जो जिसे मैं ब्रह्मास्त्र कोर्स भी कहता हूं कि सभी चीजें कंटेंट भी रहेगा, आंसर इवैल्यूएशन भी रहेगी, टेस्ट सीरीज भी रहेगी, और साथ साथ यहाँ पर मेंटरशिप भी रहेगी। तो सभी की डिटेल्स आपके सामने यहाँ पर अवेलेबल है, आप इजीली देख सकते हैं। आपकी कोई भी क्वेरीज रहे तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। तो अब शुरुआत करते हैं आज के प्रीमिक्स की। तो वही हमारी रूटीन रहेगी, पहले पांचों के पांचों क्वेश्चंस एक बार आप देख लीजिए, वीडियो पॉज कर लीजिए, सभी का आंसर अपने नोटबुक पे जहां पर भी आप मार्क करते हैं वहां पर मार्क कर लीजिए, और फिर हम इन्हें यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पहले क्वेश्चन में कुछ स्टेटमेंट्स आपको दी गई थी, बताना था इनमें से कौन कौन सी इनकरेक्ट थी। तीन स्टेटमेंट्स थी, प्राइमरी Deficit, फिस्कल Deficit और एक आपके ट्रेंड से रिलेटेड। तो सिंपल सा क्वेश्चन इको सर्वे बेस्ड आपसे पूछा जा रहा था, तो बताना है इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। सेकंड क्वेश्चन में बात करें Non Tax Revenue के कौन कौन से कंपोनेंट्स यहां पर रहते हैं, तो उसके भी आपको चार ऑप्शंस यहां पर दी गई हैं, चार कोड्स यहां पर प्रोवाइड किए गए हैं। तो आराम से वीडियो पॉज करके सोचिए थोड़ा कि Non Tax Revenue क्या है, कौन कौन से कंपोनेंट्स उसमें रहेंगे, और आराम से इस क्वेश्चन को यहां पर मार्क कीजिए। फिर थर्ड क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सी कंट्रीज हैं जिसके साथ इंडिया का Negative Trade Balance है 2022 के फाइनेंशियल ईयर में। चार ऑप्शंस दी गई हैं, चार कोड्स उसी तरीके से यहाँ पर दिए गए हैं। तो हमने इसको इको सर्वे में भी वहां पर डिस्कस किया था कि किस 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 कंट्री के साथ वहां पर हमारा जो ट्रेड बैलेंस है वो नेगेटिव में चल रहा है, मतलब हम इंपोर्ट ज़्यादा कर रहे हैं उनसे और एक्सपोर्ट कम कर पा रहे हैं।
फोर्थ क्वेश्चन में बात हो रही है एमएससीआई के इमर्जिंग मार्केट्स इंडेक्स के बारे में। अब इससे रिलेटेड तीन स्टेटमेंट्स यहाँ पर आपको दी हैं, आपको बताना है इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं, तो वीडियो पॉज कीजिए, आराम से इस क्वेश्चन को मार्क कीजिए, फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अब आपको एग्रीकल्चर से रिलेटेड तीन स्टेटमेंट्स यहाँ पर बेसिक स्टेटमेंट्स यहाँ पर दी गई हैं, थोड़ी को सर्वे पॉइंट ऑफ व्यू से भी है, ट्रेंड्स को मद्देनजर रखते हुए भी हैं, तो उसके हिसाब से आपने बताना है कि कौन कौन सी स्टेटमेंट, कोई ऐसी स्टेटमेंट है क्या वो इनकरेक्ट है, अगर नहीं है तो आप डी ऑप्शन यहाँ पर मार्क कर सकते हैं। तो आराम से वीडियो पॉज कीजिए, पांचों के पांचों क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए, फिर शुरुआत करते हैं इस क्वेश्चंस के एनालिसिस की। तो I hope अभी तक आपने सभी ने इन क्वेश्चंस को आराम से वीडियो पॉज करके आंसर कर लिया होगा। अब आती है बात सॉल्व करने की। तो पहला क्वेश्चन, जहां पर आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई थी, आपसे पूछा जा रहा था कि बताइए इनमें से कौन कौन सी यहां पर करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहां पर प्रोवाइड किए गए थे। तो देखते हैं पहली स्टेटमेंट के बारे में क्या कह रहे हैं। प्राइमरी डेफिसिट के बारे में कह रहे हैं कि हम उस डेफिसिट पर तब पहुंचते हैं जब आपकी इंटरेस्ट पेमेंट, जो कि पहले से आपने बोरोइंग्स वहां पर ली हैं, उन्हें हम डिडक्ट कर लेंगे from the current year's physical deficit. तो बेसिकली अगर आप YouTube शॉर्ट्स को वहां पर फॉलो कर रहे हैं तो उसमें भी हमने इन सभी टाइप्स के बारे में वहां पर बात की थी। तो बिल्कुल सही तरीके से बताया गया है प्राइमरी डेफिसिट की डेफिनेशन कि बेसिकली जब आपका फिस्कल डेफिसिट हम वहां पर कैलकुलेट करते हैं तो उसमें आपके इंटरेस्ट की भी पेमेंट्स वहां पर रहती हैं, जो कि जनरली पहले की बोरोइंग्स हैं। अब ऐसा तो नहीं रहेगा कि किसी ने उधार दिया है तो हम उसे वापस नहीं करेंगे, वापस तो करेंगे, साथ साथ इंटरेस्ट भी वहां पर उसका देना पड़ेगा। तो जो इंटरेस्ट की पेमेंट्स रहती है जब उसे हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तब हमारे पास यहाँ पर प्राइमरी डेफिसिट आ जाता है। फिर हम कह रहे हैं सेकंड स्टेटमेंट में कि फिजिकल डेफिसिट आपके फाइनेंशियल ईयर 2020 का हाईएस्ट था इन द लास्ट फाइव इयर्स। ठीक है जी, तो आई होप इसने इसमें आपने थोड़ा सोचा हो। ये जो टर्म है यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर 2020, इसका मतलब क्या है कि 2019-2020 के बारे में यहाँ पर बात हो रही है। बट जो हमारा फिस्कल डेफिसिट था, जो हाईएस्ट हमने यहाँ पर रिकॉर्ड किया था पिछले पांच सालों का, वो हमने फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 में किया था, तो वो आपका फाइनेंशियल ईयर 2021 उसे वहां पर डिनोट किया जाएगा। तो ये स्टेटमेंट आपकी यहां पर इनकरेक्ट होगी। और उसी के हिसाब से जो थर्ड स्टेटमेंट है जिसमें बात हो रही है कि इंक्रीजिंग ट्रेंड हमने यहां पर देखा है Union Excise Duties के कलेक्शन में in the last three financial years, तो ये स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल करेक्ट थी। ठीक है जी, फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट थी, उसी के आधार पर आपकी सी ऑप्शन यहां पर करेक्ट ऑप्शन है। तो एक बार देख भी लेते हैं कि क्या डेटा हमारे पास अवेलेबल है। तो बेसिकली बजट का ही डॉक्यूमेंट है जिसके आधार पर जो हमने टाइप्स ऑफ डेफिसिट्स हैं वो यहां पर डिस्कस भी किए थे। सबसे पहले बात आती है फिस्कल डेफिसिट की। मतलब क्या रहेगा फिस्कल डेफिसिट का कि सरकार द्वारा कितना पैसा वहां पर कमाया जा रहा है और कितना वहां पर खर्च किया जा रहा है, एक्सेप्ट फॉर द बोरोइंग्स जो वहां पर सरकार द्वारा ली जा रही हैं उस डेफिसिट को कवर करने के लिए। तो उसमें क्या रहेंगे आपके जो रेवेन्यू रिसीट्स हैं यहां पर, ठीक है जी, डे टू डे बेसिस पर जो यहां पर हमारी आमदनी हो रही है, फिर जो हमारी कैपिटल रिसीट्स हैं जिसमें हम बेसिकली रिकवरी ऑफ लोन्स जो वहां से हमने किसी को लोन दिया है उसकी वापसी वहां पर हो रही है, बाकी की जो रिसीट्स इसमें इंक्लूड की जाती हैं। उसके अलावा जो सेवेंथ कॉम्पोनेंट है बोरोइंग्स एंड अदर लाइबिलिटीज, जब हम इस कॉम्पोनेंट को यहां से हटा देंगे और टोटल एक्सपेंडिचर को यहां पर मद्देनजर रखते हुए ये फॉर्मूला यहां पर लगाएंगे nine minus one plus five plus six, आपका वन फिफ्थ प्लस सिक्स्थ ये जो कंपोनेंट है, जो आपका सेवेंथ पॉइंट है यहाँ पर, इसे हम एक्सक्लूड कर देंगे, तब हमारे पास फिस्कल Deficit वहां पर सामने आ जाएगा। ठीक है जी। फिर वही सेकंड पॉइंट हमारा आता है कि रेवेन्यू Deficit क्या। अब रेवेन्यू Deficit किस तरीके से कैलकुलेट किया जाएगा कि कितनी हमारी रेवेन्यू रिसीट्स हैं, कि डे टू डे बेसिस पर हम कितनी आमदनी वहां पर जनरेट कर रहे हैं, कि टैक्स रेवेन्यू हो गया, नॉन टैक्स रेवेन्यू उस तरीके का वहां पर जो जनरेट कर रहे हैं, उसके अलावा कि कितना हम वहां पर रेवेन्यू खर्चा कर रहे हैं। ठीक है जी। तो टोटल जो रेवेन्यू अकाउंट रहेगा टोटल एक्सपेंडिचर का, उसको हम मद्देनजर रखते हुए इसकी कैलकुलेशन यहां पर की जाएगी, जिसके चलते फॉर्मूला यहां पर आपके सामने है टेन माइनस वन कि जो टोटल एक्सपेंडिचर है जिसमें से आपका रेवेन्यू अकाउंट में कि जो डे टू डे बेसिस पर जो ऑपरेशनल खर्चे हैं सरकार के, सैलरीज देनी है, सभी चीजें वहां पर देनी है, ठीक है जी, तो वो सभी चीजें जब हम कंसिडर करेंगे तब हमारे पास इन दोनों चीजों को जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, खर्चे में से हम अपनी आमदनी निकाल देंगे, तब हमारे पास यहाँ पर रेवेन्यू Deficit सामने आ जाएगा। ठीक है जी। फिर उसके बाद यहाँ पर बात आती है जो थर्ड कैटेगरी है हमारी प्राइमरी Deficit की, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि 17 माइनस इलेवन कि आपने फिस्कल Deficit में से कि जो आपकी इंटरेस्ट पेमेंट्स वहां पर आप कर रहे हैं, जो कि आपने ऑलरेडी वहां पर सरकार द्वारा जो बोरोइंग्स ली गई हैं, जो लोन्स वहां पर लिए गए हैं, जब उसमें से उसकी जो भरपाई वहां पर उसकी जो इंटरेस्ट पेमेंट्स वहां पर हो रही है, उसे जब हम वहां पर सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारे पास यहां पर प्राइमरी Deficit आ जाएगा। फिर last but not the least हमारे पास आता है इफेक्टिव रेवेन्यू Deficit. अब जब हमारा रेवेन्यू अकाउंट जो रहता है, ठीक है जी, जो हमारा एक्सपेंडिचर का रेवेन्यू अकाउंट जो वहां पर रहता है, उसमें बेसिकली आपके एक और कंपोनेंट वहां पर ऐड किया जाता है, grants in aid for the creation of capital assets. अब ये जो ग्रांट्स यहां पर दिए जा रहे हैं ये किसके लिए दिए जा रहे हैं? कैपिटल एसेट्स की क्रिएशन के लिए। तो ये डे टू डे खर्चे में तो यहां पर हम इंक्लूड नहीं करेंगे ना इसे, ये तो हमारा एक तरीके का फ्यूचर को, फ्यूचर के लिए नया एसेट वहां पर डेवलप करने के लिए खर्चा ये किया जा रहा है। तो इसके लिए हम जब हम इसके लिए यहां पर एक नई टर्म तैयार की गई है इफेक्टिव रेवेन्यू की, नेट रेवेन्यू Deficit, कि आप रेवेन्यू डेफिसिट्स में से जो ग्रांट्स आपने वहां पर दी हैं इसे सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तब हमारा इफेक्टिव रेवेन्यू Deficit वहां पर सामने आ जाएगा। तो ये बेसिक सा डेटा है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग है कि किस तरीके के टाइप्स ऑफ डेफिसिट्स वहां पर रहते हैं, जो कि पहली स्टेटमेंट में आपसे वहां पर पूछी गई थी। फिर बात आती है यही किस तरीके से आपका फिस्कल Deficit कितना वहां पर रहा है, ठीक है जी। तो ये तीन आपके तीन साल का यहाँ पर डेटा कंपेयर किया गया है 2019, 2020, 2021 का। तो डेफिनेटली जो आपका 2020 वाला जो टाइम पीरियड था, जिसे हम फाइनेंशियल ईयर 2021 यहाँ पर लिखते हैं, ठीक है जी, 2020 से लेकर जो आपका 21 तक का पीरियड था, उस दौरान हमने पिछले पांच सालों में हाईएस्ट फिस्कल Deficit यहाँ पर रिकॉर्ड किया था, ठीक है जी। वैसे आपका प्राइमरी Deficit भी वहां पर दिखा दिया जा चुका है। फिर हम बात करते हैं Union Excise Duties के बारे में। अब जितने भी टैक्स कलेक्शन, जितना भी रेवेन्यू यहां पर सरकार द्वारा जनरेट किया गया, उसमें आपके डायरेक्ट टैक्सेस आ जाएंगे, इनडायरेक्ट टैक्सेस आ जाएंगे, जो आमदनी वहां पर सरकार ने जनरेट की है, तो सभी में ना एक वी शेप ट्रेंड यहां पर आप देखेंगे।
Except for the union excise duties. अब जो ये एक्साइज ड्यूटीज हैं, पहले जीएसटी रिजीम से पहले क्या रहा था, नंबर ऑफ ड्यूटीज वहां पर इंपोज की जाती थी, बट लेटर ऑन जितनी भी मैन्युफैक्चर्ड गुड्स पे वो ड्यूटीज इंपोज की जाती थी वो आपके जीएसटी के अंदर वहां पर अंतर्गत वो कवर हो चुकी थी। बट अब Union Excise Duties अलग से क्या कंपोनेंट दिखाता है कि जो एक्साइज ड्यूटीज वहां पर चार्ज की जा रही है, जैसे आपका पेट्रोलियम हो गया, अल्कोहल प्रोडक्ट्स हो गए, इनके ऊपर जो वहां पर ड्यूटीज चार्ज की जा रही है, तो इसमें तो हमने इंक्रीजिंग ट्रेंड देखा। अब आप सोचेंगे कि यूं ये इंक्रीजिंग ट्रेंड कैसे आया जब सभी टाइम पीरियड्स में या सभी केसेस में जब तीन टाइम पीरियड्स हम कंपेयर करते हैं, प्री पेंडेमिक, पेंडेमिक एंड थोड़ा सा हम पोस्ट पेंडेमिक नहीं कहेंगे बट हाँ थोड़ी सेकंड वेव है कि इस दौरान हम बिल्कुल भी तैयार नहीं थे, तो सभी में इसमें हमने यहाँ पर डिप तो विटनेस किया ही है। बट क्यों हमने यहाँ पर अभी भी एक इंक्रीजिंग ट्रेंड विटनेस किया? क्योंकि इस दौरान क्योंकि पेंडेमिक लगा था, जो आपके क्रूड ऑयल की आ, हम कह सकते हैं सप्लाई जो हो रही थी या जो डिमांड थी ग्लोबल डिमांड वो आपकी ड्रॉप हो चुकी थी। जब डिमांड ड्रॉप हो जाएगी तो डेफिनेटली उसका प्राइस भी यहाँ पर ड्रॉप हो जाएगा। बट यहाँ सरकार ने क्या किया, सरकार ने देखा कि ना तो हम कॉर्पोरेशन टैक्स से कमा पा रहे हैं, ना तो हम बाकी जो इनकम टैक्स से जो हमारा आमदनी होती है ना हम वो कमा रहे हैं, कस्टम्स से नहीं कमा पा रहे, जीएसटी कलेक्शन से नहीं कमा पा रहे। तो उन्होंने क्या किया, उस दौरान जो आपकी एक्साइज ड्यूटीज थी पेंडेमिक के दौरान वो वहां पर बढ़ा दी, ताकि जो पेट्रोल के दाम है वो ज्यादा, क्योंकि वहां तो ओरिजिनली जो उनके वहां पर पड़ रहे थे जो आपके ग्लोबल प्राइसेस थे वो तो ड्रॉप हो चुके थे, तो उसको एट पार लेके आने के लिए यहां पर आपकी ये ड्यूटीज बढ़ा दी जा चुकी थी। एंड फर्दर जैसे जैसे आपकी इकोनॉमी ग्रो करना वहां पर शुरू हुई, रिस्ट्रिक्शंस वहां पर हटानी शुरू हो चुकी थी, आपकी दोबारा से जितनी भी इकोनॉमिक एक्टिविटीज थी उन्होंने पिकअप करना शुरू कर दिया था, फिर दोबारा से एक्साइज ड्यूटीज यहां पर कम कर दी जा चुकी थी। ठीक है जी, तो ये जो ट्रेंड है ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना कि Union Excise Duties में हमने एक इंक्रीजिंग ट्रेंड ही यहां पर विटनेस किया है। ठीक है जी, बाकी सभी में हमने एक वी शेप का ट्रेंड देखा कि हमने जो आपका फर्स्ट पेंडेमिक लॉकडाउन जब लगा था उस दौरान आपका ऑलमोस्ट सभी फैक्टर्स में वहां पर डिप विटनेस किया था, बट आपका जो Union Excise Duties थी वहां पर हमने कंटिन्यूसली अर्न किया है सरकार ने, तभी उसके चलते जितना खर्चा सरकार द्वारा पेंडेमिक के दौरान किया जा रहा था उसे हम जस्टिफाई भी कर सकते हैं। तो I hope आपने इस क्वेश्चन को करेक्टली मार्क किया हो। फिर सेकंड में बात हो रही है नॉन टैक्स रेवेन्यू के बारे में, दोबारा से उसी तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। तो चार ऑप्शंस दी गई थी, बताना था इनमें से कौन कौन सी करेक्ट है। तो नॉन टैक्स रेवेन्यू क्या हुआ कि जो रेवेन्यू जनरेट किया जा रहा है other than the taxation system, तो उसमें जो एक्सटर्नल ग्रांट्स आ रहे हैं, बिल्कुल सही बात है जी, वो आपका सरकार का रेवेन्यू ही है। ठीक है जी, उसमें ऐसे तो कोई बोरोइंग्स नहीं है, वो ग्रांट्स आ रहे हैं, मतलब उसे वापस नहीं करना, उसे फर्दर वहां पर यूज करना है। फिर सरप्लस जो आरबीआई द्वारा वहां पर अकोमुलेट किया जाता है, फिर उसे ट्रांसफर किया जाता है भारत सरकार को, तो ये भी एक तरीके की आमदनी ही है। ठीक है जी, कि वो उनके प्रॉफिट्स हैं वो सरकार के साथ उसे शेयर कर रहे हैं, वापस तो मांग नहीं रहे, तो वो शेयर ही किया जा रहा है, तो डेफिनेटली आपका सेकंड भी जो कंपोनेंट रहेगा नॉन टैक्स रेवेन्यू में यहाँ पर आएगा। फिर उसके अलावा जितनी भी इस तरीके की सर्विसेज रहती हैं, कम्युनिकेशन सर्विसेज हो गया, जो भी फीस वहां पर चार्ज की जाती है यूनियन गवर्नमेंट द्वारा, तो वो भी आपकी नॉन टैक्स रेवेन्यू में वहां पर रहती है। उसके अलावा जो लोन्स वहां पर सरकार द्वारा एक्सटेंड किए गए हैं, अब उनकी भरपाई भी होगी, तो उसके चलते इंटरेस्ट रिसीट्स भी वहां पर उन इंटरेस्ट भी वहां पर कमाएंगे। तो ये जितने भी कंपोनेंट्स हैं ये सभी हमारे नॉन टैक्स रेवेन्यू में आते हैं और उसी के चलते यहाँ पर आपकी डी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन थी। ठीक है जी, तो वही चीज आपको यहाँ पर भी बताई गई कि नॉन टैक्स रेवेन्यू बेसिकली जो भी आपकी इंटरेस्ट रिसीट्स होगी, जो कि लोन्स स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को दिए गए हैं, या जो भी डिविडेंड्स या प्रॉफिट्स वो वहां पर कमा रहे हैं पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग से, या अगर किसी प्रकार की वहां पर डिसइन्वेस्टमेंट भी वहां पर हो रही है, आरबीआई अपना सरप्लस वहां पर भारत सरकार को ट्रांसफर कर रही है, एक्सटर्नल ग्रांट्स वहां पर हमें आ रहे हैं, जो सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं उसके चलते हम जो थोड़ी बहुत फीस वहां पर चार्ज की जा रही है सरकार द्वारा, तो ये सभी चीजें हमारी नॉन टैक्स रेवेन्यू में यहाँ पर इंक्लूड की जाती हैं। तो I hope आपने ये क्वेश्चन बिल्कुल करेक्टली मार्क किया, सिंपल सा क्वेश्चन था। थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बिल्कुल थोड़ा फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। I hope ये भी आपने करेक्टली मार्क किया हो कि Negative Trade Balance 2022 के फाइनेंशियल ईयर में कौन कौन सी कंट्रीज के साथ यहां पर हमने देखा है। तो यहां पर आपकी जो सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ जो ऑप्शन है वो आपकी बिल्कुल करेक्ट है। यूके के साथ हमारा यहाँ पर पॉजिटिव ट्रेड बैलेंस रहा है। ठीक है जी, तो यही merchandise trade balance major countries के साथ पॉजिटिव किसके साथ रहा है, सबसे ज्यादा पॉजिटिव हमारा यूएस के साथ है कि हम काफी ज्यादा यहाँ पर एक्सपोर्ट कर, कर रहे हैं, उतना इंपोर्ट नहीं कर रहे, तो पॉजिटिव में हमारा ट्रेड बैलेंस यहाँ पर। उसी के साथ बाकी कंट्रीज का भी यहाँ पर आपको मेंशन कर दिया जा चुका है। मैंने उस टाइम भी आपको ध्यान में कहा था कि आप थोड़ा ट्रेंड ध्यान में रखिए कि कौन कौन सी कंट्रीज यहाँ पर इंक्लूड की गई हैं। एंड मोस्टली नेगेटिव केस में तो चाइना तो आप बिल्कुल ध्यान में रखिए रखिए कि हाँ जी यहाँ से हम बहुत सारी चीजें एक्सपोर्ट सॉरी इंपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट नहीं कर पाते। उसके अलावा जो आपका सऊदी अरेबिया, इराक, यूएई, यहाँ से तो हम बेसिकली ऑयल यहीं से हमारा आ, आप आ रहा है, क्रूड ऑयल जो हम यहाँ से लेके आ रहे हैं, तो डेफिनेटली ये तो आपका नेगेटिव में रहेगा ही रहेगा। कतार आपका उसमें से एक हो गया। फिर ये जो कोरिया और जो स्विट्जरलैंड है, ये आप थोड़ा सा कोशिश कीजिए रिटेन करने का, अगर आपको एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो वहां पर आप करेक्टली आंसर कर सकते हैं। उसके अलावा ट्रेंड आपका इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग के ऑर्डर में भी वहां पर हो सकता है, जो कि हमने इको सर्वे के जो आपके सेशन थे वहां पर भी थॉरली वहां डिस्कस किया था। तो I hope आपने इसको करेक्टली मार्क किया हो। फिर बात आती है फोर्थ क्वेश्चन के बारे में, तो MSCI Emerging Markets Index, तो ये भी हमने इको सर्वे के दौरान उस दिन डिस्कस किया था। तो तीन स्टेटमेंट्स यहां पर आपको दी गई थी, बताना था इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट्स यहां पर करेक्ट हैं। पहले में कह रहे हैं ये कैप्चर करता है लार्ज और मिड कैप रिप्रेजेंटेशन अक्रॉस जितनी आपकी 24 इमर्जिंग मार्केट्स कंट्री है। ठीक है जी। सेकंड में क्या कह रहे हैं, एज कंपेयर टू दिसंबर 2020 जो इंडिया की वेटेज है इस इंडेक्स में वो डिक्रीज होगी due to increase in weightage of China in December 2021। Third में कह रहे हैं ये काफी इंपॉर्टेंट रोल यहां पर प्ले करता है in attracting FPI investments in the equity market. तो तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई थी। तो अगर आप देखें यहां पर एमएससीआई इंडेक्स के बारे में अगर आपको थोड़ा सा भी ध्यान हो तो ये जो टर्म है 24 इमर्जिंग मार्केट कंट्रीज, ये काफी जगह यूज होती है और उसी के आधार पर ये आपका इमर्जिंग मार्केट्स इंडेक्स एमएससीआई जो आपका मॉर्गन स्टैनली का जो ये इनिशिएटिव है उनके द्वारा यहाँ पर रिलीज किया जाता है। ठीक है जी। तो इसमें बेसिकली जो आपकी ये जितने भी इमर्जिंग मार्केटिंग मार्केट कंट्रीज हैं, जहां पर अभी एक तरीके से हम कहते हैं कि इमर्जिंग कंट्रीज भी हम कह सकते हैं, तो उनकी जो मार्केट है उसके जो वहां पर जिस तरीके से शेयर्स की ट्रेडिंग हो रही है, किस तरीके की कंपनीज की वहां पर लिस्टिंग की जा रही है, तो जैसे इंडेक्स हमारा इंडिया में निफ्टी या सेंसेक्स वहां पर तैयार हो रहा है, तो वैसे ग्लोबल लेवल पर इमर्जिंग कंट्रीज के लिए ये इंडेक्स यहां पर मॉर्गन स्टैनली द्वारा तैयार किया जा रहा है। अब बेसिकली इस इंडेक्स के चलते क्या रहेगा कि आप निफ्टी और इंडेक्स को जब आप निफ्टी और सेंसेक्स को वहां पर यूज करते हैं तो क्या देखते हैं कि हाँ जी किस तरीके से मार्केट ऊपर नीचे चल रही है। तो वैसे ही यहां पर जो आपके एफपीआई फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स जो रहेंगे, जब वो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो इस इंडेक्स को वहां पर मद्देनजर रखते हुए करते हैं, इसे कंसिडर करते हैं अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी में, जिसके हिसाब से वो कंट्रीज में जाके इन्वेस्ट करते हैं। तो यहां पर जो पहली और थर्ड स्टेटमेंट वो तो बिल्कुल करेक्ट है। तो बट जो सेकंड स्टेटमेंट है जहां पर इंडिया की वेटेज की डिक्रीज की बात की गई है, तो यहां पर बेसिकली इनकी वेटेज इंक्रीज हुई थी। तो वही चीज हम यहां पर देख लेते हैं कि क्या है आपका MSCI emerging market index capture करता है लार्ज और जो मिड कैप रिप्रेजेंटेशन है अक्रॉस 24 इमर्जिंग मार्केट कंट्रीज। ठीक है जी, अब ये आपके अक्रॉस अब अराउंड 1420 लिस्टेड एंटिटीज को यहाँ पर कवर करता है जो कि आपकी इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमीज में वहां पर अवेलेबल हैं, और काफी सारे आपके ग्लोबल इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं जो कि इस इंडेक्स को यहाँ पर यूज करते हैं ताकि अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी वहां पर डेवलप की जा सके। और इंडिया का जो वेट रहेगा इसमें वो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा कि उस तरीके से किस कैसे यहां पर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट इंडिया में आती है, तो डेफिनेटली अगर उसका वेट यहां पर कम होता जाएगा तो डेफिनेटली जो आपके फॉरेन इन्वेस्टर्स रहेंगे वो थोड़ा उस तरीके से नहीं सोच पाएंगे इंडिया कंटेक्स्ट में, उन्हें लगेगा कि हाँ अभी यहां पर इन्वेस्ट करना इतना सेफ नहीं है, उतने यील्डिंग रिटर्न्स यहां से नहीं मिल सकते। ठीक है जी, तो वही चीज यहां पर देखी गई थी, इको सर्वे में मेंशन की गई दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस का दोबारा से आपको दिया गया था दो हज़ार इक्कीस के साथ। तो यहां पर जो हमने इंक्रीज यहां पर विटनेस किया था 9.25 से हमारा 12.45% तक यहां पर बढ़ चुका था। इनिशियली 2018 में क्या था कि अराउंड आपका 9.32 का था, बट फिर जैसे आपका चाइना के और ज्यादा यहां पर ऐड हुई थी एंटिटीज तो उसके चलते हमारी जो वेटेज थी वहां पर कम हो चुकी थी। बट फर्दर उसके बाद हमने एक स्ट्रेंथनिंग पोजीशन यहां पर मेंटेन करते हुए अपनी वेटेज को यहां पर बढ़ाया बढ़ाया। ठीक है जी, तो ये इंडेक्स किस लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स के लिए, ताकि उस तरीके से हम अट्रैक्ट कर सकें और उस तरीके से जो हमारी शेयर कैपिटल है वो और ज्यादा यहां पर स्ट्रांग हो सके। तो I hope आपने इस क्वेश्चन को भी करेक्टली मार्क किया हो। यहां पर लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिंपल एग्रीकल्चर बेस्ड क्वेश्चन यहां पर आपसे पूछा गया था। तीन स्टेटमेंट्स थी, फोर्थ आपकी नॉन थी, आपको बताना था इनमें से कौन सी इनकरेक्ट है। पहले मैं कह रहे हैं जो क्वांटिटी है पाम ऑयल की जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं वो इंक्रीज कर रही है gradually in the last five years. Second में कह रहे हैं जो आपका 2018 का जो फाइनेंशियल ईयर है तब से हमारा जो देश है वहां पर हम सरप्लस शुगर प्रोडक्शन कर रहे हैं। थर्ड में कह रहे हैं जो ग्राउंडनट है, बार्ले है, कॉटन है, ये आपके एमएसपी के अंतर्गत वहां पर कवर किए जाते हैं। तो थर्ड स्टेटमेंट तो बहुत इजीली अगर आपने एमएसपी को अच्छे से पढ़ा है तो आप बता सकते हैं बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। उसके अलावा जो सेकंड और जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, अब इसमें जो ये आपको पता है कि शुगर सरप्लस नेशन तो है ही, बहुत बार हम इस चीज को डिस्कस भी कर चुके हैं, लेक्चर्स में वहां पर बात कर चुके हैं, बट अब ये जो फाइनेंशियल ईयर 18 है क्या ये करेक्ट है या नहीं, ये आपको थोड़ा सा यहां पर सोचना पड़ेगा। बट अगर आप पहली स्टेटमेंट देखें कि जो पाम ऑयल इंपोर्ट किया जा रहा है उसकी जो क्वांटिटी के बारे में बात की जा रही है कि ग्रेजुअली वो वहां पर इंक्रीज कर रही है इन द लास्ट फाइव ईयर्स, तो आप खुद ही सोचिए, ऐसा तो रहेगा नहीं कि हम टाइम एंड अगेन उसकी क्वांटिटी वहां पर बढ़ाते ही जाएंगे। सरकार द्वारा वहां पर नंबर ऑफ एफर्ट्स लिए जा रहे हैं, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ फ्लक्चुएटिंग रिजल्ट तो यहां पर रहा ही होगा। या अगर हम बात करें 2020-2021 के फाइनेंशियल ईयर में, तो थोड़ा बहुत तो वहां पर ड्रॉप आया होगा, क्योंकि सरकार द्वारा वैसे इनिशिएटिव्स वहां पर लिए जा रहे हैं, एमएसपी रिजीम के माध्यम से इसको अट्रैक्टिव बनाया जा रहा है फार्मर्स भाई बंधु के लिए, ताकि वो इसमें थोड़ा बहुत एग्रीकल्चरल इनपुट लगाएं, ताकि उस तरीके की प्रोडक्शन यहाँ पर हो सके। तो इजीली आप बता, अगर थोड़ा सा सोचते तो शायद आप थोड़ा बता सकते थे कि यहाँ पर जो पहली स्टेटमेंट है वो आपकी इनकरेक्ट है। ठीक है जी, तो ऐसे ही ट्रेंड्स आपसे पीवाईक्यू में भी पूछे गए थे और ऐसे ट्रेंड्स की आपको यहाँ पर तैयारी भी करनी है, जो कि इको सर्वे से आप इजीली समझ सकते हैं। तो किस तरीके की प्रोडक्शन हुई है, कितना इंपोर्ट हुआ है पाम ऑयल का लाख टन के हिसाब से यहाँ पर आपको वैल्यूज मेंशन की गई हैं। तो इस तरीके का फ्लक्चुएटिंग हमने यहाँ पर ट्रेंड देखा है। ठीक है जी, पिछले कुछ सालों में हम ये नहीं कह सकते कि हाँ जी ग्रेजुअली इंक्रीज ही कर रहा है, क्यों? क्योंकि उस तरीके के एफर्ट्स भी यहाँ पर सरकार द्वारा रखे गए हैं ताकि हम इसकी पाम ऑयल की प्रोडक्शन भी यहां पर बढ़ा सकें। ठीक है जी, तो I hope आपने इसको देख लिया हो। उसके अलावा शुगर की जो प्रोडक्शन के बारे में बात हो रही थी, तो जो हमारा फाइनेंशियल ईयर 2018 का था, ठीक है जी, तब से हम एक शुगर सरप्लस नेशन है। ठीक है जी, और उसी के चलते बहुत सारा शुगर यहां पर एक्सपोर्ट भी किया जा रहा है। बट रिसेंटली ही सरकार द्वारा इस एक्सपोर्ट पर कुछ कंडीशंस लगा दी जा चुकी हैं, क्योंकि हम एक अनप्रेसिडेंटेड यहां पर बूस्ट देख रहे हैं शुगर एक्सपोर्ट्स में। तो सरकार इस चीज पर थोड़ा नियंत्रण बनाना चाहती है कि ये देखना चाहती है कि क्या हमारे जो डोमेस्टिक डिमांड है, अगर हमारे पास उतने लेवल्स मेंटेन हैं तो तब उसके बाद ही हम वहां पर उस प्रकार का एक्सपोर्ट कैरी आउट कर सकें। ठीक है जी, तो उसमें कुछ कुछ लिमिटेशंस वहां पर लगाई गई हैं। ऑब्जेक्टिव बड़ा सिंपल सा है कि जिस तरीके से ग्लोबल इन्फ्लेशन वहां पर बढ़ रही है, काफी सारी कमोडिटीज की, आपकी कुकिंग ऑयल हो गया, एडिबल ऑयल्स हो गए, क्रूड ऑयल हो गया, ठीक है जी। अब उसके चलते आरबीआई द्वारा नंबर ऑफ स्टेप्स वहां पर लिए जा रहे हैं। वीट के एक्सपोर्ट पे वहां पर बैन लगा दिया जा चुका था। आपका जो ये एडिबल ऑयल है इसको इंपोर्ट ड्यूटी जो इस पर लगाई जाती थी उसे फ्री कर दिया गया है यहाँ पर। तो क्यों किया जा रहा है? क्योंकि जो इन्फ्लेशन यहां पर बढ़ रही है, आम जनता तक ये इन्फ्लेशन ना पहुंचे, ए, हम उस लेवल पर इतनी जो प्राइस की फ्लक्चुएशन हो रही है वो आम जनता तक ना पहुंचे, इसलिए नंबर ऑफ स्टेप्स यहां पर लिए जा रहे हैं। तो शुगर को एक्सपोर्ट करने पर रिस्ट्रिक्शंस लगाने का क्या मतलब था कि हमारी जो डोमेस्टिक डिमांड है वो मेंटेन रहे, उसके बाद हम उसे एक्सपोर्ट वहां पर कर सकते हैं। फिर वहीं एमएसपी से रिलेटेड कौन कौन सी क्रॉप्स आपकी कवर होती हैं, तो बेसिक सा फैक्ट आपके सामने यहां पर मेंशन किया जा चुका है। तो ये थे आपके पांच क्वेश्चंस इकोनॉमिक सर्वे से रिलेटेड। I hope आप में से सभी ने ही बहुत अच्छे से इसे अटेम्प्ट किया हो, और जो भी आपका स्कोर है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिए। और अब पाँच जून की तैयारी अच्छे से कीजिए, कोशिश कीजिए अपने आप को थोड़ा काम रखने की, ज़्यादा घबराना नहीं है। डेफिनेटली नर्वसनेस जो होती है काफ़ी नॉर्मल चीज़ है जो कि आप एग्जाम से पहले फेस भी करते हो, बट थोड़ा वॉक करने की कोशिश कीजिए, शाम को आप वॉक पे निकल जाइए, और जो दिन का आपका स्केड्यूल है उसको थोड़ा रिलैक्सिंग रखिए, ताकि पाँच तारीख को आप मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ एग्जाम हॉल में जाएं और मैक्सिमम रिजल्ट वहां पर प्रोड्यूस करें। ठीक है जी, जाते जाते।
2023 के जो हमारे कोर्सेज चल रहे हैं तो उसमें हमारा ऑप्शनल जो सोशियोलॉजी है उससे रिलेटेड भी हमारी कुछ डिटेल्स आपके सामने यहाँ पर अवेलेबल हैं। जैसे जीएस के कंपोनेंट्स हमने तीन बनाए हैं, वैसे यहाँ पर भी बनाए हैं कि आपका सोशियोलॉजी बैच जो विदाउट आंसर इवैल्यूएशन है, उसके अलावा आंसर इवैल्यूएशन के साथ, और जो हमारा मेंटरशिप बैच है। बट मेंटरशिप बैच में जो एनरोलमेंट है वो आपके टेस्ट के बेसिस पर ही यहाँ पर होगी। तो सभी इससे रिलेटेड डिटेल्स आपके सामने यहाँ पर मेंशन है, आप देख सकते हैं। यदि आपकी कोई भी क्वेरीज रहे तो आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपका यूपीपीसीएस का कोर्स है, एग्जाम सामने आ रहा है, सोशियोलॉजी से रिलेटेड ऑप्शनल कोर्स यहाँ पर डिजाइन किया गया है एज पर द सिलेबस, जो कि नोटिफिकेशन में वहां पर मेंशन किया गया है। कुछ कुछ एडिशनल कंपोनेंट्स हैं यूपीएससी के अलावा जो कि यहाँ पर ऐड किए गए हैं। तो इससे रिलेटेड सभी डिटेल्स भी हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, आप डेफिनेटली जाके चेकआउट कीजिए। अगर आपको, अगर आप प्रिपेयर हो रहे हैं यूपीएससी के लिए और आपका सोशियोलॉजी ऑप्शनल है तो काफ़ी अच्छा कोर्स रहेगा आपके लिए वहाँ पर, ताकि आप मेन्स में अपना स्कोर मैक्सिमाइज कर सकें। तो पाँच जून का बिल्कुल बेसब्री से सभी को इंतजार है। यहाँ पर आप भी आराम से अपना जो कर रहे हैं इस टाइम रिवीजन थोड़ा बहुत उसको करते रहिए, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है, बिल्कुल काम और रिलैक्स्ड माइंड के साथ एग्जाम हॉल में एंटर करना है। और जैसे जैसे आप वहाँ पर क्वेश्चंस देखते जाएंगे, मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसे लगेंगी कि हाँ जी आपने ये भी पढ़ी है, ये भी पढ़ी है, और डेफिनेटली आप वहाँ पर करेक्ट आंसर्स वहाँ पर मार्क करके आएंगे। So that will be all, all the very best and have a good luck.